नमस्कार दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम यहाँ पे इलाहाबाद विश्वविद्यालय से संबंधित जो कट ऑफ आई है उसकी councelling की आ, किस तरीके से उसका प्रोसेस क्या होगा और हम councelling कैसे करेंगे। और आपने ने जो है सीयूटी का जो बीए का कट ऑफ यहाँ पर आया है, मैं एक बार पहले कट ऑफ आपको दिखा दूँ, तो इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल ही गई होगी। इससे संबंधित अभी भी कुछ सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको अभी पता नहीं होंगी, मैं आपको वो आगे आने वाले वीडियो में दूंगा। इसके साथ ही मैं बता दूं कि जैसा कि आपको बताया गया है कि यहाँ पे कट ऑफ आपकी सात सौ चौंतीस गई है ऑल कैटेगरी के लिए। अब मैं councelling के लिए बात करूंगा, ठीक है। councelling के साथ साथ में कैसे कैसे मैं councelling करनी है, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें उसको कैसे हैंडल करना है उसको भी हम देखेंगे। और कुछ यहाँ पे गाइडलाइन दी गई हैं जिनको हम अगले वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। हालांकि मैं आपको पहले बता दूं अपने बारे में, मैं खुद एक इलाहाबाद विश्वविद्यालय का छात्र हूँ और पिछले चार साल से मैं खुद यहाँ पर अध्ययनरत हूँ और मैं जो है जो आने वाले स्टूडेंट हैं मैं उनको जो है गाइडलाइन भी देता हूँ और गाइड आप वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है। और वीडियो एक प्लेलिस्ट बना दी गई है आपको जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय के मेन कैंपस अफिलेटेड कॉलेज के कुछ स्टूडेंट की, जिसमें बताया गया है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, ठीक है। हालांकि मैं आपको अभी मैं बता दूं कि इसमें जो गाइडलाइन निकली है वो बीए का कट ऑफ के लिए निकली है सात सौ चौंतीस नंबर। इसके साथ साथ में आपको पता होगा क्या क्या लेके जाना है, जैसे admit card, score card, marksheet, ठीक है, सर्टिफिकेट टेंथ और ट्वेल्थ की, इसके बाद टीसी लेके जानी है। अभी ये भी बताऊंगा अगर आपका कुछ नहीं बना है तो उसको कैसे आप हैंडल करेंगे, मैं भी अभी दिखाऊंगा उसको भी कैसे डाउनलोड करके फॉर्म भरना है। ये अंडरटेकिंग गैप ईयर का अगर आपके गैप ईयर है तो उसके लिए यहाँ पे लगेगा। इसके बाद अगर ओबीसी या एससी एसटी हैं तो उसके लिए भी सर्टिफिकेट लगता है, और ईडब्ल्यूएस है तो उसका भी सर्टिफिकेट लगता है। आधार कार्ड का एक ओरिजिनल सर्टिफिकेट, फोटोकॉपी और स्कैन कॉपी चाहिए होगी, ठीक है। अभी उसको हम यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। अब देखिए यहाँ पे गाइडलाइन दी गई है, ये पीजी का है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पीजी लिखा है, लेकिन ये सेम गाइडलाइन जो है ये यूजी की तरफ से भी जारी कर दिया गया है, ठीक है। जो चीज़ें आपको यहाँ पे देखनी होंगी। इसी तरीके से आपको यहाँ पे दिया गया है कि सुबह ग्यारह बजे से शाम पाँच बजे तक आपकी जो councelling प्रक्रिया है वो चलेगी, यानी ग्यारह बारह, यानी आज और कल की डेट में ये प्रक्रियाएँ चलेंगी। इसके साथ ही साथ में यहाँ पे मैं बता दूँ कि ये आपको लिंक कहाँ से मिलेगा, तो बेसिकली लिंक आपको जाना है यहाँ पे इलाहाबाद की ऑफिशियल साइट पे। ऑफिशियल साइट पे जाने के बाद में आपको आपको C U T U G P G का यहाँ पे आपको सेक्शन दिखेगा, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे सिंपली दिखाता है C U T U G P G professional courses online counselling link, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप इस पर जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हालांकि उठता नहीं नंबर है। बाकी मैं छोटी छोटी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करूंगा किस तरीके से भरा जाएगा, councelling किस तरीके से होगी, आ, तो आप बने रहिएगा बस हमारे साथ में। बाकी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न होगा तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा इंस्टाग्राम का, तो उसके माध्यम से भी आपका जो भी डाउट हो वो पूछ सकते हैं। सुबह ग्यारह बजे से शाम पाँच बजे तक councelling चलेगी। ई councelling गाइडलाइन आपको दिया गया है, पहले आप गाइडलाइन गाइडलाइन को पढ़ लेना है, गाइडलाइन क्या दिया गया है उसको पढ़ने के बाद ही आगे प्रोसीजर चालू कीजिएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, यही सब चीज़ें जो कि आपको पहले ही बताई जा चुकी हैं, ठीक है।
अगर आपका कोई सर्टिफिकेट नहीं है तो उसके, उसके स्थान पे आपको यहाँ पे अंडरटेकिंग फॉर्म लेना है। अंडरटेकिंग फॉर्म पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका एक साइट खुल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अपना नाम पूरा लिखना है, इसके बाद जिसके पिता का अपने नाम लिखना है, इसके बाद अभिभावक का पूरा नाम जिसके भी यहाँ पे वापस से, ठीक है। अब इसमें लिखा गया है कि मेरा जो है दिन, माह और वर्ष आपको ये डालना है, अपना नाम पर डालना है, पता डालना है और दूरभाष या फिर मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। इसको निकलवा के, इसके बाद निकलवा के इसमें जब सारी चीज़ें आप भर देंगे, ठीक है, अब मैं वो भी बताऊंगा कि कैसे भरना है। भरने के बाद में वापस से आप इसकी स्कैन कॉपी जो है यहाँ पे अपलोड कर देंगे। अब यही अंडरटेकिंग फॉर्म जो है आप वो सभी में अपलोड कर सकते हैं। जैसे आपका टीसी नहीं है तो उसमें भी अपलोड कर सकते हैं, और मान लीजिए कोई आपका डॉक्यूमेंट अभी बना नहीं है तो उसको भी आप अपलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ये कंडीशन रखते हैं कि ये भी यहाँ पे बताया गया है कि जैसे कि मैं मैंने खुद भरा था, मेरा क्या हुआ था कि मेरा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से ही था, बीए मैंने किया था और मेन कैंपस से मेरा जो है एमए हुआ था। तो एमए में उन्होंने क्या कहा था कि मेरी मार्कशीट जो है वो मिली नहीं थी, ठीक है। तो उन्होंने मुझसे फॉर्म भरवाया था जिसमें लिखा रहता है कि मैं फॉर्म भर रहा हूँ और मैं दिए गए पंद्रह दिन के अंदर मैं जो है जमा कर दूंगा कॉलेज में, अगर मैं जमा नहीं कर पाता हूँ तो मेरा एडमिशन जो है वो रद्द कर दिया जाए। तो कुछ इस तरीके से दिया जाता है गाइडलाइन, ठीक है। पहला क्या करना है आपको, पहला स्टेज है रजिस्ट्रेशन योरसेल्फ, यानी रजिस्ट्रेशन करना है आपको। रजिस्ट्रेशन में आपको क्या करना है, रोल नंबर डालना है, सब्जेक्ट डालना है, फिर इसके बाद डिपार्टमेंट डालना है, ठीक है। आप इसके बाद जब डाल देंगे, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आपको लॉगिन और पासवर्ड दिया जाएगा। लॉगिन पासवर्ड के माध्यम से आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे, फिर इसके बाद आगे प्रोसीजर इसमें लॉगिन में क्या होना है कि आपकी सारी बेसिक डिटेल्स जो है भरी जाएंगी, ठीक है। आपका नाम, पिता का नाम, ठीक है, किस कोर्स में है, क्या सब्जेक्ट है उसमें दिखा जाएगा। और इसके बाद साथ ही साथ में जितनी सी सारी गाइडलाइन है, रोल नंबर, अभी मैं एग्जैक्टली मैं आपको वो चीज़ एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि अभी मेरे पास किसी का रोल नंबर या फिर किसी का जो है वो नहीं है। अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो डेफिनेटली आप हमसे जो है कांटेक्ट कर लीजिएगा इंस्टाग्राम के माध्यम से, तो मैं उससे डायरेक्टली एक बार समझा दूंगा किस तरीके से फॉर्म भरा जाएगा, मैं उसका भर भी दूंगा फॉर्म, ठीक है। लास्ट फीस पेमेंट आप कर दीजिएगा अपने आप से। फीस पेमेंट जो है लास्ट स्टेज होता है। इसके बाद फीस पेमेंट करने के बाद में आपको उसकी रिसिप्ट निकलवा लेनी है। यहाँ पे कुछ councelling शेड्यूल दिया गया है और नोटिस दी गई है, तो councelling शेड्यूल को भी देख लेना है और साथ इसके साथ साथ में किस तरीके से नोटिस जारी की गई है उसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये पीजी का है तो पीजी का भी दिया है, अभी यहाँ पे दिखा नहीं रहा है यूजी वाला, तो अभी जैसे दिखाएगा तो मैं उसके लिए अभी जल्द ही वीडियो बनाऊंगा क्योंकि आज से ही स्टार्ट है ये councelling as I can think, ठीक है। और यहाँ पे लास्ट स्टेप जो होता है वो फीस पेमेंट का होता है। और आपको पता होगा कि अंडरटेकिंग फॉर्म यहाँ पे भरने के बाद में जिसमें भी मान लीजिएगा आपको टीसी वाले में है तो टीसी वाले में जो है अगर आपका टीसी नहीं मिली है इस उसके स्थान पे आप इसको जो है अपलोड कर दीजिएगा, ठीक है। लेकिन आपको जमा करना पड़ेगा, इसको भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पे ये वो डिमांड करते हैं कि जो आपका जाति प्रमाण पत्र होता है वो स्टेट ना होकर वो क्या होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा थ्रू होना चाहिए पास, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू पास है तो वो अच्छी बात है, और अगर नहीं पास है, ठीक है, बेसिकली मैंने भी वहाँ से किया है तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, वो ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन कोशिश किया कीजिए कि अगर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है तो ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं रहेगा, स्टेट गवर्नमेंट है, अधिकतर स्टूडेंट जो है मैं देखता हूँ कि वो स्टेट गवर्नमेंट ही होता है ऑथराइज, तो वो भी ले लेंगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। डेफिनेटली ये तीन स्टेप होते हैं, एक बार वापस समझ लीजिएगा। councelling का आपका पहले देख लेना गाइडलाइन किस तरीके से है, इसके बाद रजिस्ट्रेशन करना होता है, फिर लॉगिन आईडी पासवर्ड मिलेगा, इसके बाद जिसमें भी जितने भी सारी चीज़ें होती हैं आपसे रिलेटेड पूछी जाती हैं उनको आपको भरना होता है। फिर लास्ट स्टेज होता है फीस पेमेंट। फीस पेमेंट करने के बाद आपको रिसिप्ट डाउनलोड कर लेना होता है। इसके बाद जो है उसकी फाइनल कॉपी आपको साथ में रखनी होती है। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कॉलेज में बुलाया जाएगा, जिसके माध्यम से आप वहाँ पे कॉलेज में जाके आपका एडमिशन पक्का करा लीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी। अगली वीडियो मैं जल्दी लाऊंगा, अगली वीडियो मैं जल्दी लाऊंगा इससे रिलेटेड। बाकी मैं देख लेता हूँ, अगर इससे रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं आपसे शेयर कर दूंगा, ठीक है। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं वो अभी इसको मैं अगले वीडियो में जो है शेयर करूंगा, किस तरीके से नॉर्मलाइजेशन हुआ है और क्या चांसेस हैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय मेन कैंपस के या फिर एफिलेटेड कॉलेज के जो हैं चांसेस क्या हैं, उसको भी मैं समझना समझाने का प्रयास करूंगा अगले वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो जुड़े रहिएगा, अगला वीडियो हमारा जल्दी आएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much, keep loving, keep supporting, keep stay with us. अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होगा तो आप हमसे इंस्टाग्राम के माध्यम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, उसके माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। Thank you so much.